रंग पंचमी के दिन ड्यूटी के दौरान थाने में शराबखोरी और वर्दी में डांस करने वाले छह पुलिस कर्मचारियों को एसएसपी ने निलंबित कर दिया है। वहीं कुछ अन्य पुलिसकर्मी भी अभी निशाने पर है। गौरतलब है कि बीते दिनों रंगपंचमी को ये थाना नहीं बल्कि डांस बार बनकर रह गया था। थाने के कुछ आरक्षक और सैनिकों ने न अपनी वर्दी का सम्मान रखा, न ही ड्यूटी के नियमों का पालन किया, बल्कि वे नाच करने में इतने व्यस्त हो गए कि इन्हें होश ही नहीं था कि इनकी ये ओछी हरकतें आम जनता तक पहुँच जाएगी। देखिए इनके फूहड़ डांस की एक झलक। इन पुलिस वालों ने पहले तो जमकर शराबखोरी की और फिर वर्दी में ही एक दूसरे पर रंग गुलाल लेकर पील पड़े और एक दूसरे को जमकर रंगीन कर दिया। इसके बाद कुछ पुलिसकर्मियों ने अपनी शर्ट उतारी और फिर ये लोग इस तरह का फूहड़ डांस करने लगे।
पुलिस यूनिफॉर्म में शराब पीने का मामला ये सामने आया था, उसको लेकर के इन पर एसपी वेस्ट और एसपी ईस्ट के द्वारा दंडात्मक कार्रवाई की गई है और उसमें जाँच के लिए मैटर दिया गया है। उसमें प्राथमिक तौर पर इनका आचरण आपत्तिजनक पाए जा, पाए जाने पर चार लोगों को विजयनगर से और दो को गौतमपुरा से निलंबित किया गया है।
मामला उस वक्त जमकर तूल पकड़ गया जब इनका ये डांस कुछ मोबाइल और कैमरे में कैद हो गया, बल्कि सोशल मीडिया पर भी बाद में जमकर वायरल हो गया और लोग बड़े मजे ले लेकर इन्हें देखने लगे। इससे पुलिस विभाग की काफी किरकिरी हो गई। आखिरकार मामला एसएसपी रुचिवर्धन के पास पहुँचा। उन्होंने मामले को गंभीरता से लेते हुए तत्काल छह पुलिस कर्मचारियों को निलंबित कर दिया, बल्कि अन्य अधिकारियों से भी जवाब तलब किया है कि वे लोग उस दिन आखिर क्या कर रहे थे कि उनकी नाक के नीचे ये सब कुछ घटित हो गया। खाकी वर्दी के साथ नशे में चूर इन पुलिसकर्मियों ने आचार संहिता के नियमों को भी ताक पर रखकर थाना परिसर में डीजे के बड़े भारी स्पीकर लगवाकर तीन घंटों तक जमकर अश्लील डांस भी किया। इनके साथ में कुछ चौकीदारों ने भी जमकर धमाल की। वहीं एक आरक्षक कृष्णकांत दुबे बैच नंबर अड़तीस बारह ने तो सारी हद ही पार कर दी और वह नाचते हुए अपनी वर्दी को फेंक बनियान में ही नशे में धुत होकर अश्लील डांस करने लगा। गौरतलब है कि पुलवामा हमले को लेकर अधिकारियों ने आदेश दिए थे कि इस बार कोई भी पुलिसकर्मी शोक स्वरूप होली नहीं खेलेगा, परंतु इन नशेड़ी पुलिसकर्मियों को देशभक्ति की कहाँ चिंता। इनकी वजह से आज पूरी पुलिस प्रशासन को शर्मसार होना पड़ रहा है। मामले में एसएसपी रुचिवर्धन मिश्र ने Gautampura TI Anil Verma, Depalpur SDOP R K Roy को तलब किया है। Dophar News के लिए कैमरा पर्सन नितिन कन्हारे के साथ राजेश पिपलोदिया की खास रिपोर्ट।